नमस्कार, स्वागत है आप सभी का फॉर्मूला गुरु में। मैं हूं विपुल सिंह। फॉर्मूला गुरु में हर हफ्ते हम एक नई थीम के साथ आते हैं जिससे आपका पोर्टफोलियो न सिर्फ सुरक्षित रहे बल्कि लगातार बढ़ता रहे। और इसी क्रम में आज हम बात करेंगे कि आखिर Mutual Fund SIP से निवेशक पैसे क्यों निकाल रहे हैं और दिसंबर महीने में इतने सारे SIP खाते बंद क्यों कर दिए गए। क्या अभी SIP शुरू करने का सही समय है? एक्टिव या पैसिव, किस तरह के Mutual Fund में अभी करना चाहिए निवेश? ऐसे ही तमाम सवालों के जवाब हम तलाशेंगे आज के शो में। लेकिन सबसे पहले उन बड़े सवालों पर नजर डाल लेते हैं जिन पर आज हम अपने एक्सपर्ट से, आज हम अपने फॉर्मूला गुरु से चर्चा करेंगे। तो एक करके वो सवाल आपकी स्क्रीन पर लेकर के आते हैं। पहला सवाल यही कि SIP से आखिर में पैसे निकाल क्यों रहे हैं निवेशक, और महत्वपूर्ण इसलिए एक सवाल हो जाता है क्योंकि दिसंबर महीने में पंद्रह दशमलव तीन नौ लाख SIP खाते बंद हुए हैं और ये पिछले छः महीने से चालीस फीसद ज़्यादा है। इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे हमारे आज के एक्सपर्ट के साथ। इसके अलावा बात करेंगे Mutual Fund से निवेश बाहर निकलने का क्या सही समय होता है, एग्जिट कब करना चाहिए, तो एग्जिट करने की रणनीति क्या होनी चाहिए और अभी जो एग्जिट कर रहे हैं लोग या अपने खाते ही बंद कर दे रहे हैं, क्या ये सही समय है, इस पर भी हम अपने एक्सपर्ट से डिटेल में चर्चा करेंगे। तीसरा महत्वपूर्ण सवाल यह है कि SIP शुरू करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जब आप कोई भी फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं तो कैसे, किस तरह के फंड में आपको जाना चाहिए, किन किन चीज़ों को आपको अपने दिमाग में रखना चाहिए, कैसे अपने पोर्टफोलियो की की बनावट करनी चाहिए, कैसे इसमें शुरुआत करना चाहिए, ये भी आज हम विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। इसके अलावा गोल्ड ईटीएफ में भी हम देख रहे हैं कि बड़ी निकासी देखने को मिली और ख़ासतौर से 2022 में अगर हम देखें तो पिछले सालों के मुकाबले वहाँ पर नब्बे फीसद तक के निवेश में कमी आई है। तो इसकी भी हम जरा पड़ताल करेंगे कि क्या अभी गोल्ड ईटीएफ में पैसे लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए, आ, क्या सोने में अभी भविष्य उज्जवल है या नहीं है। इसके अलावा अगला महत्वपूर्ण सवाल ये होगा कि अगर हम एक पोर्टफोलियो बना रहे हैं तो ईटीएफ के अंदर हमारी टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी होनी चाहिए। जैसे आज भी बहुत सारे लोगों ने सवाल हमें भेजे और लगातार लोग भेज रहे हैं और उसमें लोग पूछते हैं कि अस्सी फीसद पैसा क्या ईटीएफ में लगा दें, तो इस पर भी हम विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे कि आखिर में आपके कुल निवेश का कितने परसेंट हिस्सा ईटीएफ में होना चाहिए, होना चाहिए भी या नहीं होना चाहिए, तो इस पर हम बातचीत करेंगे। अगला महत्वपूर्ण सवाल पे नज़र डालते हैं कि आखिर में 2023 में एक्टिव या पैसिव किस तरह के फंड में निवेश करना चाहिए। एक्टिव और पैसिव फंड क्या होते हैं ये भी अपने एक्सपर्ट से समझेंगे और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि आपको जब आप अपना टोटल पोर्टफोलियो बना रहे हैं तो किस तरह से अपना पोर्टफोलियो बिल्डअप करना चाहिए, कितना परसेंट हिस्सा आपको Active Mutual Fund में रखना चाहिए और कितना पैसिव में। अब आखिरी महत्वपूर्ण सवाल ये भी आ जाता है कि मौजूदा जो माहौल देखने को मिल रहा है उसमें इक्विटी और डेट इनमें किस तरह की हिस्सेदारी रखनी चाहिए, क्योंकि हम देख रहे हैं कि ब्याज दरें अब एक तरीके से पीक आउट होती हुई दिखाई दे रही हैं और तमाम एक्सपर्ट का मानना ये है कि डेट फंड में अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। तो इस समय क्या अपने पोर्टफोलियो में कोई बदलाव करने की आवश्यकता है? इन तमाम सवालों के जवाब फॉर्मूला गुरु में हम समझेंगे और पूरी Mutual Fund में लेकर के क्या कुछ उथल पुथल चल रही है इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। चलिए तो आपको रूबरू कराने का वक्त हो गया है आज के हमारे फॉर्मूला गुरु, आज के हमारे expert certified financial planner Shweta Jain ji हमारे साथ आज जुड़ रही हैं। श्वेता जी, बहुत बहुत आभार, अभिनंदन आपका आज के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। और हमारे पास लगातार दर्शकों के सवाल आ रहे थे कि श्वेता जी को दोबारा आमंत्रित कीजिए और इस बार आपने काफ़ी लंबा समय लिया है, उम्मीद करते हैं आगे आप नियमित रूप से आती रहेंगी। पहला सवाल मैम, अपनी थीम पर आज जाएं उससे पहले पहला सवाल यही होगा कि अब चूंकि बजट आने वाला है, बहुत सारी डिमांड्स आपकी इंडस्ट्री की तरफ से रखी गई हैं, डीएलएसएस को लेकर के हो या फिर long term capital gain tax को लेकर के हो, आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है, किन चीज़ों को मंजूरी मिल सकती है? दूसरी बात ये कि अगर ये मंजूर होती हैं मांगे तो इन्वेस्टर्स पे या ओवरऑल इंडस्ट्री पे किस तरीके का असर आप देख रही हैं?
जी अ, नमस्ते अपूर्व जी, थैंक यू, आप पेशेंटली मेरा वेट कर रहे थे और अ, मुझे वापस बुलाने के लिए थैंक यू. और अ, निवेशकों को और व्यूअर्स को अ, भी थैंक यू अगर उन्होंने मुझे मिस किया है जैसे आप बता रहे हैं तो थैंक यू, और माफ़ी चाहती हूँ इतने टाइम नहीं आ पाई।
धन्यवाद। जी
अ, मेरा एक छोटा बेबी है तो उसका थोड़ा सा अगर तबीयत ठीक नहीं हो तो मैं थोड़ा सा स्किप कर लेती हूँ क्योंकि रेगुलर मीटिंग भी चलती रहती है तो अ, उसी वजह से होता है, बाकी और कुछ नहीं है।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं। जी जी
अम, बजट की एक्सपेक्टेशंस अगर आप बताएं तो आई थिंक काफ़ी एक्सपेक्टेशंस है अ, और अ, मेरी नहीं ऑफ कोर्स पूरी इंडस्ट्री की, निवेशकों की। अ, तो आई थिंक एक तो ये जो बात चल रही है कि कैपिटल गेन्स का सब प्रोडक्ट्स का सिमिलर टाइमलाइन हो सकता है, वो एक एक्सपेक्टेशन है कि रियल एस्टेट हो या डेट फंड्स हो या इक्विटी फंड्स हो, तो वो एक एक्सपेक्टेशन है। और अ, चाहे दूसरे एसेट क्लासेस का चेंज करे नहीं करे, आई थिंक इक्विटी का अगर लंबा कर दे, अ, तीन साल बना दे तो मैं बहुत खुश होंगी पर्सनली, क्योंकि एक लॉन्ग टर्म एसेट है।
हम्म
अगर इन्वेस्टर्स को हमको देखना है कि उसमें फायदा बनाए, प्रॉफिट बनाए, तो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म अगर किया जाएगा तो सीरियस इन्वेस्टर्स उसको लेंगे। और कैपिटल गेन्स अगर हटा देंगे तो और भी ज्यादा खुश हो जाऊंगी मैं इक्विटी के लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म चाहे बढ़ाए, I am okay with that. I know traders, मुझे, uh, मैं पॉपुलर नहीं होंगी ट्रेडर्स में अगर मैंने ये बता दिया, but I think long term investors के लिए अगर शॉर्ट टर्म भी बढ़ा दे लेकिन लॉन्ग टर्म हटा दे तो काफी uh, पैसा हम इक्विटी में देखेंगे फ्लो होते हुए और uh, काफी इन्वेस्टर्स इसको सीरियसली लेंगे।
हम्म
तो मेरी यही एक्सपेक्टेशन है।
जी
और मेरी uh, काफी टाइम से एक एक्सपेक्टेशन है कि uh, या रिक्वेस्ट है कि एटीसी का एग्जेम्पशन बढ़ाएं, क्योंकि uh, जितना हम बढ़ाएंगे उसमें उतना हम इन्वेस्टर्स को एनकरेज करेंगे कि किसी भी प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करें।
हम्म
मैं सिर्फ इक्विटी के प्रो में नहीं बोल रही हूँ, चाहे ईपीएफ हो चाहे ईपीएफ हो, जो भी हो, बेसिकली लोग पैसा बचाएंगे।
बिल्कुल। हम्म।
जो हम आज देखते हैं कि द बिग सेल के लिए पैसा बचाते हैं लोग या पैसा uh, उसमें जाता है, वो हम देखेंगे कि द बिग इन्वेस्टमेंट रैली आ जाएगा। तो मुझे लगता है कि अगर एटीसी का एग्जेम्पशन बढ़ाएंगे तो वो काफी अच्छा होगा।
जी। चलिए अब आते हैं वापस अपनी थीम के ऊपर और एक एक करके जो तमाम सवाल हमने अपने दर्शकों को दिखाए हैं, बताए हैं, वो उसका उत्तर समझने की कोशिश करेंगे आपसे। पहला तो ये जानना चाहेंगे जो दिसंबर के नंबर हैं जिसमें हम देख रहे हैं करीब पंद्रह दशमलव तीन नौ लाख जो है खाते जो है वो बंद कर दिए गए। एस I Ps में इनफ्लो भी थोड़ा सा कम होता हुआ दिखाई दिया है, पर ये जो खाते बंद हो रहे हैं इसकी क्या वजह मान रही हैं? क्योंकि लगातार हम देख रहे थे कि काफ़ी तेज़ी के साथ नए इन्वेस्टर्स आ रहे थे, लोगों को काफ़ी उम्मीदें थीं और एकदम से अगर हम देखें तो ये चालीस परसेंट छः महीने में औसतन जितने खाते बंद हो रहे हैं उससे चालीस परसेंट ज़्यादा खाली दिसंबर में बंद कर दिए गए। तो क्या जो अनिश्चितता है उसको आप दोषी मान रही हैं या कुछ और फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से आपको लगता है कि लोगों का भरोसा थोड़ा कम हो रहा है?
Uh, मुझे लगता है काफी अनसर्टेनिटी है, uh, सिर्फ मार्केट की नहीं, uh, हम जैसे जॉब कट्स देख रहे हैं, अगर हमारे जॉब कट नहीं भी हुए हैं तो हम एकदम चौकन्ना हो गए हैं कि अगर हम वर्किंग क्लास हैं तो हम थोड़ा सा संभाल के चले, थोड़ा कमिटमेंट हमारा कम कर ले, क्योंकि आगे पता नहीं कब हमको पिंक स्लिप मिल जाए। तो आई थिंक ये अनसर्टेनिटी जो जॉब मार्केट्स में हम देख रहे हैं, स्पेशली एमएनसीज में, स्टार्टअप्स में भी देख रहे हैं हम, तो वो एक काफी चिंताजनक मुझे लग रहा है सिनारियो बन रहा है। और हम अगर देखते हैं मार्केट में तो जब रिटर्न्स लास्ट ईयर के देखें, स्पेशली एस I Ps वगैरह में, तो जो इन्वेस्टर्स शॉर्ट टर्म सोच के आए थे कि जल्दी पैसा बना लेंगे, तो वो पैसा नहीं बना है जल्दी से, तो इन्वेस्टर्स थोड़ा सा आई थिंक उससे मायूस हो गए हैं और उनको लगा है कि म्यूचुअल फंड्स में शायद पैसा नहीं बने, शायद हम इक्विटी में पैसा बना ले रहे या फिर uh, किसी और एसेट क्लास में बना ले। आई थिंक एक और uh, जो बात हुई है सेविंग्स स्कीम्स, जो स्मॉल सेविंग स्कीम्स है, उनका इंटरेस्ट बढ़ा है, तो उससे भी काफी फर्क पड़ता है कि पैसा कहाँ जाए, क्योंकि है तो हमारे पास उतना ही पैसा, तो अगर हम सेविंग स्कीम में, स्मॉल सेविंग स्कीम में अगर पैसा ज़्यादा मिल रहा है हमको रेट ऑफ इंटरेस्ट और बढ़ रहा है और आगे भी लग रहा है कि बढ़ेगा, तो फिर SIP या म्यूचुअल फंड्स में पैसा कम हो रहा है।
हम्म।
और रिडेम्पशन मेरी, अगर SIP बंद होते हैं तो भी मुझे उतनी चिंता नहीं होती है, बट जब वो एस आई का, SIP का पैसा निकल जाए तो वो मुझे काफी खराब लगता है, क्योंकि उसको हमको टाइम देना पड़ता है ग्रो होने के लिए। और ये इन्वेस्टर्स जो SIP में आए हैं और जो सोच के आए हैं कि जल्दी से पैसा बना लेंगे, तो वो मायूस हो गए और वो शायद इक्विटी में आने में काफी टाइम वापस लगाएंगे, तो वो एक थोड़ी चिंता है।
तो ये मतलब जी।
एक और अगर देखें तो रिसेशन की न्यूज हम देख रहे हैं कि छह महीने बाद शायद रिसेशन इंडिया में भी दिखेगा या स्लो डाउन दिखेगा, तो उसके लिए आई थिंक एक कैश, उसको बोलते हैं ना कि अपना आर्मर रेडी कर ले या अपना आर्टिलरी रेडी कर ले, कि कैश इकट्ठा कर ले और उसको रखें कि जब करेक्शन हो तब हम पैसा डालेंगे।
जी मैम।
कोविड मेरे हिसाब से इंडिया में उतना असर नहीं किया है जितना मैं स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग ऑफ जनवरी में सोच रही थी, स्पेशली जैसे न्यूज बढ़ रही थी चाइना की, तो अभी कोविड का मुझे नहीं लग रहा कि लोगों ने पैसा निकाले होंगे, बट वो भी एक रीजन हो सकता है फॉर श्योर।
हम्म। जी, तो ये मतलब जो मोटी-मोटी बातें जो मुझे समझ में आई हैं, तो दो महत्वपूर्ण कारण हो सकते हैं। एक तो ये है कि लोगों को रिटर्न काफ़ी अच्छे मिल गए, दूसरी बात उनको ये लग रहा है कि आगे हो सकता है कि जो उनका इन्वेस्टमेंट है, जो पैसे उन्हें मिल रहे हैं, वो हो सकता है बड़ी गिरावट देखने को मिले, क्योंकि तमाम चैनल्स पे और अखबारों में ये खबरें हैं कि मंदी हो सकती है और सेकेंड हाफ जो है वो काफ़ी रिसेशन बड़ा रहेगा। तो ये एक आपको लगता है कि बड़ा कारण हो सकता है। दूसरा ये है कि जो स्मॉल सेविंग स्कीम में लोगों को लग रहा है अगर ये पैसे निकाल करके एफडी करा देते हैं इस समय जहाँ पर ठीक ठाक रिटर्न मिल रहे हैं, तो वो ज़्यादा सुरक्षित रहेगा। ये दो महत्वपूर्ण कारण मान के चले मैं।
जी बिल्कुल।
जी, अब आते हैं आज के दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न आ, ये समझना चाहेंगे, चूंकि इस तरीके से हम देख रहे हैं रिडम्पशन हो रहा है, तो प्रश्न यहाँ पर यह आता है कि एग्जिट करने का सही टाइम होता क्या है? क्या ये जो लोग सोच रहे हैं जिन्होंने अपने खाते बंद कर दिए या अगर वो स्मॉल सेविंग स्कीम की तरफ जा रहे हैं, क्या इस तरह के निर्णय सही हैं? एग्जिट करने का सही तरीका होना क्या चाहिए? Mutual Fund में अगर हमने पैसे लगाए हुए हैं, क्या इस तरह की सिचुएशन आए या अखबारों के जरिए खबरें पढ़ने को मिले, तो क्या हमें तुरंत स्विच कर देना चाहिए? अब जैसे बहुत लोग डेट फंड की बात करने लगे, तो क्या इक्विटी के सारे पैसे निकाल लेने चाहिए? तो एग्जिट की सही रणनीति क्या होनी चाहिए, स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए?
आई थिंक एग्जिट की स्ट्रैटेजी लोगों की एक ही होनी चाहिए, जब उनका पैसा उनके पर्पस के लिए या जिस पर्पस के लिए उन्होंने डाला था, जिस गोल के लिए उन्होंने डाला था, अगर वो गोल आ गया है या आ रहा है नजदीक तो उसके, उसके लिए निकालें। बाकी मार्केट की न्यूज है या कोविड की न्यूज है या स्मॉल सेविंग स्कीम की न्यूज है, ये उनको इम्पैक्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि ये टैक्टिकल कॉल हो जाता है। तो फिर वरना इन्वेस्टर्स इधर से उधर होते रहेंगे और रियल कंपाउंडिंग या रियल गेन नहीं देख पाएंगे। तो मेरे हिसाब से हमको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ये एक थोड़ा सा जल्दबाजी में शायद निर्णय लिया है उन्होंने, और अगर ऐसे ही करते रहे तो फिर पैसा ग्रो नहीं देख पाएंगे, वो पैसा बढ़ता हुआ।
हम्म, जी, अब एक और सबसे महत्वपूर्ण सवाल जो आता है वो ये है कि एग्जिट करने का तो आपने कहा कि इस तरीके से स्विच नहीं करना चाहिए, लेकिन क्या अपने गोल को लेकर के आपको एग्जिट करना चाहिए, या अगर कोई क्राइसिस आ ही गई है और वो सामने दिख रही है, तो अगर मान लीजिए जैसे बाजार है और इक्विटी में आपका बहुत बड़ा एक्सपोजर है, और ऐसे में अगर बहुत बड़ा अमाउंट मेरा इक्विटी में है और वहाँ पे मुझे ठीक ठाक रिटर्न मिल रहे हैं, नज़रिया मेरा भले ही दस साल का हो, लेकिन दो साल में ही अगर मार्केट डबल हो जाता है या पैसे में डबल हो रहे हैं, तो क्या ऐसी स्थिति में एक बार रिव्यू करना चाहिए समय समय पर?
जी बिल्कुल रिव्यू करना चाहिए। और जो डिसीजन दो साल पहले लिया उसको अगर डबल हो गया है तो अगर आपके दस साल बाद ये टारगेट था और आप पहुँच गए हैं तो अभी देखिए, क्योंकि इंसान काफी एस्पिरेशनल बीइंग है, तो जो हमको दो साल पहले चाहिए था आज उससे ज्यादा चाहिए।
हम्म।
और तो अगर उनका गोल वही है तो मीट हो गया है तो बिल्कुल इक्विटी से निकल सकते हैं। This is the right time, यही राइट टाइम है फिर निकलने का। बट रिव्यू बिल्कुल करें, चाहे अगर पैसा जो इन्वेस्ट किया था वो आधा हो जाए या डबल हो जाए, जो भी हुआ है उसके हिसाब से आगे की रणनीति चलाए।
हम्म।
क्या हुआ है उसको भूल जाए, आगे कहाँ जाना है उसको देखें।
तो समय समय पर अपने पोर्टफोलियो की समीक्षा करते रहें, समय काल परिस्थितियाँ बदलती रहती हैं, उस आधार पर अपने लक्ष्य निर्धारित करते हुए, रिव्यू करते हुए अपने फाइनेंशियल प्लानर के साथ आप डिस्कशन करते रहिए। अब तीसरा सवाल ये, एग्जिट की बात तो हो गई, शुरू करते समय किन बातों का ध्यान रखें? बहुत सारे नए निवेशक आ रहे हैं और हमारे पास भी बहुत सारे प्रश्न आते हैं और उसमें ये पूछा जाता है कि अगर हम अभी जो है SIP शुरू करें तो कहाँ पैसे लगाने चाहिए, क्या इंडेक्स खरीद लें, क्या जो है Mutual Fund में लगाने हैं तो स्मॉल कैप में लगाएँ, लॉन्ग लार्ज कैप में लगाएँ। तो बहुत सारे सवाल लोगों के रहते हैं। शुरू करते समय मान लीजिए पहली जब SIP शुरू कर रहा है व्यक्ति, तो उन्हें किन चीज़ों का महत्वपूर्ण रूप से ध्यान रखना चाहिए?
जब शुरू कर रहे हैं SIP तो ये याद रखना चाहिए कि आपका टाइम फ्रेम क्या है, तीन साल है, पाँच साल है, दस साल है, या रिटायरमेंट है, कोई गोल है, तो ये एक टाइम होराइजन आपको मिल जाता है। और आपका रिस्क प्रोफाइल क्या है, अगर आपने पहले कभी निवेश नहीं किया है तो एक इंडेक्स फंड गुड स्टार्ट हो सकता है। आप स्मॉल कैप से स्टार्ट नहीं करें क्योंकि उसके उतार चढ़ाव के साथ आपका बीपी भी शायद ऊपर नीचे होता रहेगा, तो आप उसके हिसाब से इन्वेस्ट करें।
हम्म।
तो अपना टाइम होराइजन देखें, अपना रिस्क प्रोफाइल देखें, अपना गोल देखें, अपना बाकी पोर्टफोलियो देखें कि अक्सर हम भूल जाते हैं कि हमारे पास ईपीएफ वगैरह भी है, तो पूरे उसमें पोर्टफोलियो में ध्यान रख के देखिए कि कितना आपका इक्विटी में एक्सपोजर है, वो देख के फिर निवेश करें। और अपना कैश फ्लो देखिए, मंथली कैश फ्लो, कि अगर आपके पास मंथली सेविंग पचास हजार है तो आप साठ हजार कमिट मत कर लीजिए पहले ही, आप उसको पहले पांच हजार कीजिए, पंद्रह हजार कीजिए, पच्चीस कीजिए, फिर उसको चालीस पचास तक लेके आइए।
हम्म।
थोड़ा अपने आप को फ्लेक्सिबिलिटी दीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है, आप SIP को जो कंटिन्यू करेंगे तभी उसकी ग्रोथ होगी, वरना क्या होता है इन्वेस्टर्स मतलब चलने के पहले भागने लग जाते हैं, तो अगर वो हो जाता है तो फिर कमिटमेंट उनका आधा हो जाता है। धीरे धीरे चलिए, लॉन्ग जर्नी है तो आपको मैराथन की तरह ही उसको ट्रीट करना पड़ेगा।
हम्म। तो थोड़ा-थोड़ा करके निवेश करते रहिए, अपने लक्ष्य निर्धारित कीजिए। आ, तीन आ, तीन साल पाँच साल क्या नज़रिया है, किस लक्ष्य के साथ आप बढ़ रहे हैं आगे, वो उसके साथ अपने फाइनेंशियल प्लानर के साथ डिस्कशन करके निवेश करना चाहिए। एक सवाल बड़ा आता है मैम कि अच्छा अगर हमको लगाना हो तो शुरुआत किससे करें, तो ये बहुत सारे सवाल आते रहते हैं। तो अगर जो पहली SIP कर रहा है, लक्ष्य निर्धारित कर लिया, चलिए पाँच साल का नज़रिया है, तो भी उसके मन में ये आशंका तो रहती है कि पहला निवेश जो है वो कहाँ करें, तो उसको चुनने के लिए क्या कोई प्रोसेस है, कोई फॉर्मूला है?
जो आप लोग डिस्कस करते हो अपने तमाम जो आप लोगों के क्लाइंट्स रहते हैं या जिन लोगों को आप सलाह देते हैं?
अ, अक्सर हम लोगों को कहते हैं कि आप ELSS से स्टार्ट कीजिए, क्योंकि एक तो टैक्स सेविंग हो जाती है, एक तीन साल का लॉक इन रहता है। तो मुझे अच्छा लगता है जब इन्वेस्टर्स ELSS में कमिट कर लेते हैं, क्योंकि एक वो क्लियर है क्या कि मतलब उनका पर्पस है।
बिल्कुल। हम्म।
वरना जैसे अगर स्मॉल कैप में स्टार्ट करें तो उसके उतार चढ़ाव के साथ वो थोड़ा सा मतलब हिचकिचा जाते हैं या बोलते हैं this is not for me, मैं निकल जाता हूँ। काफी या तो लॉस हो गया है या जल्दी से गेन हो गया है तो वो तो और भी ज्यादा प्रॉब्लम हो जाता है कि अच्छा मैंने पैसे बना लिए अब मैं निकल रहा हूँ।
हम्म।
तो I think ELSS is a good start. Index funds are a good start क्योंकि लो कॉस्ट होता है। तो काफी इन्वेस्टर्स ये सोचते हैं कि म्यूचुअल फंड्स कॉस्टली है, तो index funds are a good start, easy है, कॉस्ट इफेक्टिव है और इजीली ट्रैक कर सकते हैं, ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं है उतना। तो फिर मतलब ये एक बहुत ही सिंपल प्रोडक्ट हो जाता है। I think for the simplicity investors इसको चूज कर सकते हैं।
ji. चलिए ईटीएफ पर हमने और सवाल आपके लिए रखे हुए हैं, तो ईटीएफ पर आगे आते हैं और अगला सवाल ईटीएफ को लेकर के ही है और ख़ासतौर से गोल्ड ईटीएफ को लेकर के। गोल्ड ईटीएफ में इस बार बड़ा सरप्राइज देखने को मिला और 2022 में हमने देखा कि जो निवेश आता है ईटीएफ के अंदर वो 90 परसेंट घट करके चार सौ उनसठ करोड़ रुपए रहा, जबकि 2022 की बात करें अगर हम 2021 की बात करें तो अड़तालीस सौ चौदह करोड़ रुपए का निवेश आया था गोल्ड ईटीएफ में, 2020 में छः हज़ार छः सौ सत्तावन करोड़ का निवेश आया था और इस बार सिर्फ चार सौ उनसठ करोड़ रुपए। तो 90 परसेंट का इन्वेस्टमेंट घटना, इसकी बड़ी वजह क्या मानती हैं? क्या इक्विटी में लोगों को ज़्यादा भरोसा बढ़ गया था, जिस तरीके से बाजार में काफ़ी अच्छे रिटर्न देख रहे थे 2022 के अंदर नए हाइज भी बनते हुए दिखाई दिए, का तमाम वॉल्टिलिटी के बावजूद बहुत सारे सेक्टर शेयर ऐसे रहे जिन्होंने अच्छे रिटर्न दिए। आप बड़ी वजह क्या मानती हैं?
आई थिंक आपने बिल्कुल सही कहा, यही वजह है कि इक्विटी ने सारा पैसा एक्चुअली खींच लिया अपनी तरफ, लोगों को मोहित किया कि मतलब एक ही वन साइड रैली हो सकता है और खाली ऊपर ही जाता है पैसा। तो आई थिंक उसी की वजह से गोल्ड में पैसा नहीं आया है। और बीच में जो पैसा, आई थिंक मैं उसको एक एबरेशन मानती हूँ, क्योंकि इतना पैसा गोल्ड ईटीएफ में मेरे हिसाब से नहीं जाना चाहिए था। ये 2020 की जो अनसर्टेनिटी हमने देखा था और गोल्ड के जो प्राइसेस बढ़ गए थे उसके हिसाब से, और जो गोल्ड ने काफी अच्छा रिटर्न दिया था उसकी वजह से एक साल में हमको बहुत ज्यादा पैसा देखने को मिला कि गोल्ड ईटीएफ्स में आया। बट इक्विटी ने लोगों इन्वेस्टर्स को लुभा लिया और वो पैसा सारा मेरे हिसाब से इक्विटी में ही गया है।
अभी क्या, अभी के लिहाज से आपको क्या लग रहा है, अनसर्टेनिटी दिखाई दे रही है, अनिश्चितता दिखाई दे रही है सोने को लेकर के किस तरीके का आउटलुक आप देख रही हैं? खासतौर से अगर हम दो, अगले दो साल की बात करें तो किस तरह के रिटर्न गोल्ड ईटीएफ से हम कर सकते हैं? क्योंकि अनसर्टेनिटी में कई लोग कहते हैं ऐसा कि जो है सोने में निवेश बढ़ जाता है और हमने देखा है हाल फिलहाल में बहुत सारे सेंट्रल बैंक्स ने जो है काफ़ी इन्वेस्टमेंट की है, लेकिन ये है ऑलरेडी एक रैली आ चुकी है गोल्ड में, तो एक डर भी है। आप कैसे देख रही हैं ओवरऑल गोल्ड को?
आई थिंक इंटरेस्टिंग है गोल्ड का प्ले क्योंकि इट्स टोटली डिपेंडेंट के मतलब uh, क्या हो रहा है कोविड के साथ, क्या हो रहा है रशिया यूक्रेन के साथ, आगे कैसे बढ़ रहा है, uh, काफी चीजों के ऊपर डिपेंडेंट है। बट मैं मानती हूँ कि इन्वेस्टर्स को गोल्ड uh, देखना चाहिए अगले दो साल के लिए दस परसेंट तक का अपना पोर्टफोलियो फिर भी गोल्ड में रखें। और अगर uh, क्योंकि इक्विटी में आपका पैसा अगर बढ़ गया है या स्मॉल सेविंग स्कीम्स में बढ़ गया है और गोल्ड में आपका एक्सपोजर कम हुआ है, तो this is a good time to balance it.
हम्म,
उसको बैलेंस करने का काफी अच्छा टाइम है ये।
हम्म,
uh, तो मेरे हिसाब से गोल्ड को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए।
जी।
बट um, बहुत ज्यादा रिटर्न्स गोल्ड से हम एक्सपेक्ट नहीं करेंगे।
हम्म,
uh, वो अगर आ गया तो फिर मतलब uh, एक डिप्रेशन वाला टाइम आता है कि जब सब एकदम डिप्रेस्ड होता है तब गोल्ड की वैल्यू बनती है, चाहे इक्विटी मार्केट्स हो या डेट मार्केट्स हो या uh, हमारे जॉब्स हो।
हम्म,
तो मैं भी नहीं चाहूँगी कि गोल्ड काफी अच्छा करे क्योंकि उसका मतलब है कि बाकी चीजें अच्छा नहीं कर रही हैं, बट एक डिसेंट एक्सपोजर गोल्ड में होना काफी जरूरी है।
जी। आ, वैसे एवरेज के जो, जो लोग पैसे लगाते हैं गोल्ड में, खासतौर से इन्वेस्टमेंट के लिहाज से, एक तो लोग लगाते बहुत कम है, लेकिन फिर भी अब लोगों की जागरूकता बढ़ रही है, ईटीएफ के ज़रिए अब निवेश काफ़ी आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो एक क्या एक्सपेक्टेशन हमारी औसतन क्या रखनी चाहिए हमें, सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट, आप ऑन एन एवरेज किस तरह के रिटर्न की एक्सपेक्टेशन रखती हैं गोल्ड को लेकर के?
मैं इन्फ्लेशन प्लस वन परसेंट मानती हूँ गोल्ड का return expectation.
हम्म,
I think that's a good expectation to have.
जी। अब अगला महत्वपूर्ण सवाल हम चाहेंगे कि स्क्रीन पर लेकर के आया जाए और यहाँ पर आपसे ये समझना चाहेंगे कि अगर गोल्ड ईटीएफ में निवेश करना हो तो फिर कितनी हिस्सेदारी ईटीएफ, मतलब खाली गोल्ड नहीं, ओवरऑल ईटीएफ में कितनी हिस्सेदारी इन्वेस्टमेंट की होनी चाहिए, क्योंकि इसको लेकर के लोगों के मन में अभी आप ईटीएफ पे चर्चा भी कर रही थी कि बहुत आसान है और जो खासतौर से जो लोग नए हैं वो लोग भी शुरुआत कर सकते हैं ईटीएफ के ज़रिए। ओवरऑल पोर्टफोलियो में ईटीएफ की क्या कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं, क्या निगेटिव चीज़ें हैं और क्यों इसके अंदर जो है हिस्सेदारी इसमें कितनी होनी चाहिए ओवरऑल, ओवरऑल पोर्टफोलियो में?
I think ETFs gold को अगर मिलाए तो हम twenty to thirty percent portfolio का ईटीएफ्स में रख सकते हैं, uh, क्योंकि जैसे मैंने बताया सिंपल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, कॉस्ट इफेक्टिव है, uh, कोई ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं है, इजी एक्सेस है। बट ईटीएफ्स अभी भी इंडिया में uh, एक डेवलप हो रहे हैं, एक मार्केट भी और प्रोडक्ट भी। तो कितनी बार हम देखते हैं कि जो ईटीएफ्स के रिटर्न होते हैं उनके ही इंडेक्स के मैच नहीं कर पाते हैं, तो उसकी वजह से थोड़ा सा आराम से चले ईटीएफ्स में आप ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट अपना गोल्ड मिला के, गोल्ड एक्सपोजर मिला के, मैं मानूँगी कि एक कंफर्टेबल ईटीएफ एक्सपोजर हो सकता है।
तो आपसे जानना चाहेंगे मैम कि बहुत लोगों के जिस तरीके के सवाल होते हैं कि इंडेक्स फंड कितना सुरक्षित है, क्या पूरे पैसे इसमें लगाने चाहिए, क्या कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं इसमें और क्या पूरी तरीके से सुरक्षित होते हैं, क्या कुछ इसके नेगेटिव पॉइंट क्या है इंडेक्स फंड को लेकर के?
तो ऑफ कोर्स इन्वेस्टर्स को लगता है कि ईटीएफ्स में अगर रिस्क कम है तो उनको लगता है कि सेम एफडी के हिसाब से एफडी के बराबर मान लेते हैं कभी-कभी इसको, पर ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मार्केट के साथ जो रिस्क आता है वो ईटीएफ्स में भी है, स्मॉल कैप से शायद कम है बट और वॉलेटिलिटी उससे कम होगी, बट रिस्क तो बिल्कुल है, आपके कैपिटल को भी रिस्क है। ये बिल्कुल कभी नहीं भूले कि ईटीएफ्स में आप मार्केट में ही निवेश करें तो उतार चढ़ाव तो होता ही रहेगा। हाँ, कॉस्ट कम है और ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं है, तो एक इंडेक्स को ट्रैक करेंगे तो वो एक सिंपल प्रोडक्ट है। रिस्क उसके हिसाब से कम है कि ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं है तो फंड मैनेजर बदल गया तो क्या होगा, वो नहीं है, कॉस्टली हो गया तो क्या होगा, वो नहीं है, या जो उन्होंने बोला है वहां निवेश नहीं करेंगे, ये सब रिस्क नहीं है।
जी।
बट uh, अगर कोई स्टॉक का वैल्यू दस परसेंट गिरेगा तो उतना जितना आपका एक्सपोजर है वो भी दस परसेंट तक का कम होगा। तो अगर आपका सौ में से दस रुपए उसमें निवेश है तो एक रुपया वहां कम होगा ही, तो आपका हंड्रेड रुपीज नाइन्टी नाइन होगा ही, ये आप मान के चलिए।
हम्म।
ये थोड़ा सा आई थिंक इन्वेस्टर्स को अभी समझने में टाइम लगेगा कि कैसे इम्पैक्ट होता है, बट एक चीज आप उसको रिस्क कम करने के लिए निफ्टी फिफ्टी जैसे डाइवर्सिफाइड एक इंडेक्स में निवेश कर सकते हैं रादर देन कि एक बैंकिंग या आईटी इंडेक्स में निवेश करना।
जी। ठीक। अब महत्वपूर्ण सवाल की तरफ बढ़ते हैं, आखिरी के दो सवाल बाकी रह गए हैं आपसे। <clears throat> 2023 में अगर हमको पोर्टफोलियो बनाना हो तो एक्टिव या पैसिव किस तरह के फंड में निवेश करना चाहिए, और अगर <clears throat> दोनों में करना है तो किस तरह की हिस्सेदारी इनकी होनी चाहिए पोर्टफोलियो के अंदर, कितने, कितना फीसद हिस्सा एक्टिव फंड में रखें, कितना पैसिव फंड में रखें, कैसे पोर्टफोलियो बिल्डअप करें?
आई थिंक पोर्टफोलियो बनाते टाइम uh, इसका ज्यादा ध्यान दें कि आप इसमें कितने टाइम निवेश रख सकते हैं। uh, तो एक्टिव और पैसिव uh, के अगर इक्विटी में हम माना जाए तो I think about fifty percent active में और फिफ्टी परसेंट पैसिव में जा सकते हैं हम आज, uh, क्योंकि काफी हमारे पास ऑप्शंस हो गए हैं पैसिव में भी। और uh, अगर स्मॉल कैप वगैरह देखें तो उसमें एक्टिव चूज करें। इंडेक्स फंड्स देखना है तो आप लार्ज कैप के लिए देखें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि फंड मैनेजर्स लार्ज कैप में उतना वैल्यू क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं जितना स्मॉल कैप में फर्क पड़ रहा है। तो इसकी वजह से आप लार्ज कैप में आप पैसिव हो सकते हैं, एक्टिव हो सकते हैं।
लार्ज कैप में आपकी आवाज़ थोड़ी सी कट गई थी, लार्ज कैप में आपने क्या बताया मैम?
लार्ज कैप में आप पैसिव जा सकते हैं, तो निफ्टी फिफ्टी या सेंसेक्स है तो आप उसमें डाल सकते हैं, बट स्मॉल कैप और मिड कैप के लिए एक्टिव जा सकते हैं।
जी, एक्टिव जा सकते हैं। ये फिफ्टी फिफ्टी करने को कह रही हैं आप 2023 के लिए
जी, इक्विटी में हाँ।
इक्विटी में फिफ्टी फिफ्टी, चलिए ठीक है। अब आते हैं आज के आखिरी महत्वपूर्ण प्रश्न के ऊपर, और वो हम चाहेंगे स्क्रीन पर लेकर के आया जाए। और इक्विटी और डेट को लेकर के काफ़ी सारे लोग अपने सवाल भेजते रहते हैं हमारे पास, और वो जानना चाहते हैं कितनी हिस्सेदारी किसकी होनी चाहिए, इक्विटी कितना रखें, डेट कितना रखें, खासतौर से इस सिनेरियो में जिस तरह जो मौजूदा सिनेरियो है जिसमें बहुत सारे लोग स्ट्रेटजी बना रहे हैं कि शॉर्ट टर्म डेट फंड में एक दो साल के लिए पैसे लगाने चाहिए, वहाँ रिटर्न अच्छे मिल रहे हैं, इक्विटी को लेकर के थोड़ी अनसर्टेनिटी है। ऐसे अगर पोर्टफोलियो बिल्डअप करना हो तो इसमें इक्विटी का और डेट का कितना, एक आइडियली कितना हिस्सा, कितनी हिस्सेदारी होनी चाहिए?
आई थिंक अगर इन्वेस्टर्स ऐसे देखें कि आज का इन्फ्लेशन बीट करना है तो आपको जो अगले बारह महीने में जो आपको पैसे चाहिए कोई भी गोल के लिए, आपका एक इमरजेंसी फंड जो आपका नौ महीने तक का एक्सपेंस चले, वो आपको डेट में बिल्कुल रखना है। FDs, cash funds, bank balance, इसमें आप कॉम्बिनेशन में आप कर सकते हैं। बट जो लॉन्ग टर्म का आपका पैसा है जो गोल्स के लिए है उसको आप इक्विटी में कर सकते हैं। तो परसेंटेज मैं नहीं देना चाहूँगी क्योंकि हर इंसान के एक अलग-अलग परसेंटेज होगा यहाँ पे क्या गोल्स आने वाले हैं।
जी
बट तीन साल से ज्यादा की जो भी आपका you know जो रकम है उसको आप लॉन्ग टर्म में निवेश कर सकते हैं। आप एक्टिव पैसिव में कॉम्बिनेशन में कर सकते हैं, गोल्ड में थोड़ा कर सकते हैं। बट अगर आपका जो तीन साल से कम का पैसा है उसको लिक्विड और एफ डीज में रख सकते हैं, बैंक बैलेंस में रख सकते हैं, और अगर आप चाहे तो बैलेंस एडवांटेज में भी रख सकते हैं तीन साल तक का पैसा। उससे बियॉन्ड आप बिल्कुल इक्विटी में निवेश कर सकते हैं।
ठीक मैम, तो उम्मीद करते हैं हमारे जो दर्शक हैं वो पूरी तरीके से जो मौजूदा सिनेरियो है, स्थितियां हैं, क्यों गोल्ड ईटीएफ से पैसे निकल रहे हैं, क्यों SIP बंद हो रही है, तमाम चीज़ों को लोग समझे होंगे और अपना पोर्टफोलियो कैसा बनाना चाहिए ये समझ गए होंगे। चलते चलते कोई आप टिप्स हमारे दर्शकों को देना चाहेंगी, कुछ ऐसी बातें जो महत्वपूर्ण रूप से ध्यान रखनी चाहिए पोर्टफोलियो बिल्डअप करते समय?
आई थिंक एक ही uh, मैं सलाह देना चाहूंगी कि आप uh, जब निवेश करें uh, तब थोड़ा सा डिसीजन सोच समझ के लिए अपना रिसर्च तब करें। अक्सर लोग ये करते हैं कि निवेश पहले कर लेते हैं और रिसर्च बाद में करते हैं, फिर uh, देखते हैं कि हमने सही किया कि नहीं।
जी
और एक बार अगर आपने निवेश कर लिया तो उसको थोड़ा टाइम दीजिए अपनी स्ट्रैटेजी को प्ले आउट करने के लिए। आई थिंक वो टाइम और पेशेंस हम नहीं दे पाते अपने इन्वेस्टमेंट्स को जो वो डिजर्व करते हैं।
मैम, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आपका आज के इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए। उम्मीद करते हैं आगे भी आप अपना महत्वपूर्ण समय जो है देती रहेंगी। बहुत बहुत आभार, अभिनंदन आज के इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you, thank you so much.
जी तो फिलहाल फॉर्मूला गुरु को यहीं पर समेटते हैं और आपको बता दें कि Mutual Fund को लेकर के और भी कोई आशंका, कोई दुविधा आपके मन में हो तो फिर आप हर बुधवार को दोपहर दो बजे लाइव जुड़ जाइए हमारे साथ और उसमें आपका पोर्टफोलियो भी बिल्डअप हो जाएगा। अपने पोर्टफोलियो को लेकर के कोई आशंका है कि मेरा पोर्टफोलियो सही है, नहीं सही है, इसमें कुछ बदलाव करने चाहिए, तो nine three triple one eight nine three triple one two one eight seven four ये हमारा टेलीफोन नंबर है। हर बुधवार को दोपहर दो बजे सिर्फ Mutual Fund से जुड़ी बातचीत होगी। दो से तीन तक आप और हम सीधे बातचीत करेंगे और श्वेता जैन जैसी एक जो है बेहतर एक्सपर्ट हमारे साथ कोई ना कोई रहेगा जो सिर्फ Mutual Fund पे आपकी जो भी समस्याएं हैं उसका समाधान करेगा। फॉर्मूला गुरु में इतना ही, आप देखते रहिए Money9। नमस्कार।